ज़िंदगी में हम जो चाहते हैं वो हमें आसानी से नहीं मिलता, लेकिन एक सच ये भी है कि हम जो चाहते हैं ना वो आसान नहीं होता। आप सभी को मेरा नमस्ते। Astrovastusupriya में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि नवंबर महीना टॉरस यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए कैसा जाने वाला है, उनका हेल्थ कैसा रहेगा, करियर, स्टूडेंट्स के लिए कैसा है, रिलेशनशिप्स कैसे हैं, एंड फाइनली आपको मिलेगी वो रेमेडीज़ जिसे करके और ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स पा सकते हैं। ये जो हमारा विश्लेषण है वो चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन अगर आपको आपका मून साइन नहीं पता तो आप इसे आपके सनशाइन या फिर लग्न राशि से भी देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत ही अच्छा टाइम है, तुरंत कर दीजिए। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो अगर मैं करियर और मनी की बात करूं तो अभी तक आपके साथ क्या हो रहा है कि आप ना दस स्टेप आगे लेते हैं अपने करियर की ओर, सफलता की ओर, और बीस स्टेप पीछे आ जाते हैं कोई ना कोई रीजंस की वजह से। लेकिन पंद्रह नवंबर के बाद ये जो सिचुएशन है ना वो बदलने वाली है। भाग्य आपका साथ देगा। हो सकता है कहीं आप ट्रैवल कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट करेंगे आप, न्यू बिजनेस अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए। पंद्रह नवंबर के बाद बहुत ही अच्छा टाइम है। और हाँ, करियर में जो भी आपके पॉलिटिक्स चल रहा था ना वो ख़त्म होगा। नया जॉब अगर ढूंढ रहे हैं तो ट्राई कीजिए, पॉजिटिव रिजल्ट्स ज़रूर मिलेगा आपको उसमें। बॉस, सीनियर्स के साथ जो भी आपके रिलेशनशिप है ना उसमें सुधार आएगा। लेकिन एक क्वेश्चन ये है कि आप खर्चा काफ़ी करते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे, तो थोड़ा अपने खर्चों पर कंट्रोल कीजिए। जो ज़रूरत की चीज़ें नहीं है ना उसे आप नहीं भी लेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि वो लेके भी ऐसे ही पड़े रहेंगे आपके घर में, का कोई यूज़ नहीं होगा, इसलिए सोच समझ के खर्च कीजिएगा। अगर मैं आपके हेल्थ की बात करूँ तो सात नवंबर तक तो ठीक है, लेकिन सात नवंबर के बाद थोड़ा सर्दी, खांसी, डाइजेशन में प्रॉब्लम होने के चांसेस दिख रहे हैं। इसीलिए अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है, और थोड़ा खाने पीने पर कंट्रोल कीजिए। अगर मैं स्टूडेंट्स की बात करूँ तो इस महीने आपका कंसंट्रेशन काफ़ी हाई रहेगा। कोई भी एग्ज़ाम है बहुत ही अच्छा जाएगा, आपके भाग्य का सपोर्ट भी मिल रहा है आपको, आपको पढ़ाई करने का मन भी लगेगा। अगर मैं आपके लव और रिलेशनशिप्स की बात करूं, अब देखिए आपके पास ना सब कुछ होते हुए भी ना कोई ना कोई ऐसी फीलिंग रहेगी मन में कि किसी ना किसी चीज़ की कमी है लाइफ में। तो मेरा कहना ये है कि आप छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर कीजिए, पॉजिटिव चीज़ के ऊपर ध्यान दीजिए। आपके पार्टनर के लिए फीलिंग्स हैं आपके मन में, लेकिन पार्टनर के साथ हो सकता है कोई मनमुटाव हो, लड़ाई झगड़ा हो, वो भी अपने पार्टनर के गुस्से की वजह से। तो ज़्यादा दिल पे मत लें, इन चीज़ों को इग्नोर कीजिए कि थोड़े दिन बाद ये अपने आप ही शांत हो जाएगा, ठीक है।
अनचाहे लड़ाई झगड़ों से यहाँ पे बचना बहुत ज़रूरी है आपके मन के हेल्थ के लिए। अब एज ए रेमेडी आप क्या कर सकते हैं इस महीने? आपको ओम हम हनुमते नमः का जाप करना है हर रोज़ 108 बार, और साथ ही में विष्णु सहस्त्र नाम भी सुन लेंगे ना तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे ना विष्णु सहस्त्र नाम तो बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो सुपर फास्ट वाला है ना, वो 12-13 मिनट में ही फिनिश हो जाएगा, आप आराम से सुन भी पाएंगे, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को ये वीडियो सेंड करना भूलिएगा नहीं जो टॉरस को बिलोंग करते हैं। Thanks for watching.